हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल DeepsEducation पर। मेरा नाम निशु है और मैं आपको बता रही थी एसएससी से जो एलडीसी की पोस्ट मिलती है ssc chsl examination से, तो उसके लिए आपको डीवी के टाइम पर डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स की जो प्रीफरेंस है वो पूछी जाती है। तो आपको कौन सा डिपार्टमेंट फिल करना है ये सोच समझ कर करना है, क्योंकि आपकी एक गलती की वजह से आपको ज़िंदगी भर का पछतावा हो सकता है। तो डिपार्टमेंट फिल करने से पहले आप सबको जानना पड़ेगा पहले कि इस पोस्ट में अगर एलडीसी अगर आप इस डिपार्टमेंट में काम करोगे तो क्या आपका job profile रहेगा, आपके प्रमोशन एस्पेक्ट्स क्या रहेंगे, ट्रांसफ़र, जॉब लोकेशन, सैलरी, इन सब के बारे में आपको जानना ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी LDC in CGDA, ठीक है। कुछ डिपार्टमेंट्स के बारे में मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी तो मेरी प्लेलिस्ट है, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे किसके, सीजीडीए के बारे में, ठीक है। तो जो सीजीडीए की पोस्ट है, सीजीडीए में जो आपकी एलडीसी की जो पोस्ट है वही आपका, अगर टाइमिंग की बात करें तो आपका जो टाइम है वो रहेगा नाइन टू फाइव थर्टी और फाइव डे वर्किंग आपका रहेगा, यानी कि आपको वीक में पाँच दिन ऑफिस जाना है, दो दिन सैटरडे संडे आपकी छुट्टी रहेगी, ठीक है। बात करें काम की तो जो सीजीडीए है उसमें काम रहता है ऑडिटिंग का, फाइनेंस, फाइनेंशियल एडवाइस का, पेमेंट का और अकाउंटिंग का, ठीक है। जनरली यही काम होता है, लेकिन जो एम्प्लॉई है वो वहाँ पर काम करते हैं तो उनके एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेटेड, उनका पे रिलेटेड वर्क भी होता है। अब आपका काम है वो डिपेंड करता है आपकी सीट पर। जनरली होता क्या है, एलडीसी का जो काम है वो ऑडिटर के बराबर ही होता है। एलडीसी जो काम है वो पूरा ऑडिटर के जैसा ही करता है, बस सैलरी में डिफरेंस होता है, ठीक है। अब एलडीसी के लिए प्रमोशन की सबसे पहले पोस्टिंग की बात करें तो इसके जो ऑफिस है सीजीडीए के बहुत सारे हैं पूरे ऑल इंडिया में, तो आपकी पोस्टिंग कहीं भी हो सकती है। और बाकी एलडीसी की जो पोस्ट होती है तो आपके लिए स्टेट की प्रीफरेंस पूछी जाती है अदर डिपार्टमेंट्स में, लेकिन सीजीडीए में आपसे प्रीफरेंस नहीं पूछ-, पूछी जाती है। आपका जो अलोकेशन है वो रैंडमली होता है, ठीक है। तो अब बात करेंगे हम प्रमोशन की। जो प्रमोशन है एलडीसी से आपका जो प्रमोशन होता है अदर डिपार्टमेंट्स में होता है एलडीसी से यूडीसी पर उन्नीस सौ ग्रेड पे से अट्ठाईस सौ ग्रेड पे। इसमें होता है आपका एलडीसी से ऑडिटर पर, यानी कि ये भी उन्नीस सौ ग्रेड पे से अट्ठाईस सौ ग्रेड पे, पे होता है, लेकिन इसमें पोस्ट का नाम चेंज है। एलडीसी से आप बनोगे ऑडिटर, ठीक है। तो एलडीसी से ऑडिटर बनने में आपको लग जाएंगे कब, लगभग लगभग आठ से नौ साल। ये है आपका रेगुलर प्रमोशन। लेकिन अगर आप डिपार्टमेंटल एग्जाम दे सकते हैं तो जब आप L G L D C की, आप LDC की पोस्ट में सेलेक्ट होते हो तो आपके दो साल हो जाते हैं, यानी कि आपका प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट हो जाता है, आपका कंफर्मेशन ऑर्डर आपको मिल जाता है और एस ए एस के लिए जो डिपार्टमेंटल एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है आप उसके लिए एलिजिबल हो जाते हो। जी हाँ, एस ए एस एग्जाम ये एक ऐसा एग्जाम है जो आपको सीधे 1900 ग्रेड पे से 4800 ग्रेड पे पे लेके जा सकता है। अगर ऐसे ऐसे जो एस ए एस एग्जाम है उसकी बात करते हैं सबसे पहले, ठीक है। एस ए एस एग्जाम में नौ पेपर होते हैं आपके। फर्स्ट पार्ट जो होता है उसमें पाँच पेपर और सेकंड पार्ट जो होता है उसमें चार पेपर। अगर आप फर्स्ट पार्ट जो है क्लियर कर लेते हो तो आप बन जाओगे ऑडिटर। कितने साल में? केवल तीन साल में। ऑडिटर के लिए आपको कम से कम तीन साल चाहिए, ठीक है। और ऐसे ऐसे एग्जाम के लिए इधर दो साल में ही काम हो जाएगा। तो आप अगर फर्स्ट पार्ट क्लियर करते हो तो ऑडिटर, लेकिन अगर फर्स्ट पार्ट के साथ साथ आप सेकंड पार्ट भी क्लियर कर लेते हो ऐसे ऐसे एग्जाम का, तो आप सीधे बन जाओगे डबल ए ओ, यानी कि असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर, ठीक है। यानी कि LDC से सीधे आप ऑफिसर लेवल की पोस्ट पर जा सकते हो। LDC है उन्नीस सौ ग्रेड पे और डबल ए ओ आपकी अड़तालीस सौ ग्रेड पे, जो कि गजेटेड ऑफिसर वाली पोस्ट है, ठीक है, ग्रुप बी की पोस्ट है। तो बहुत अच्छा प्रमोशन है इस जॉब में, आप इस जॉब को जरूर लीजिए प्रमोशंस के देख के। लेकिन एक जो इसका नेगेटिव पॉइंट यही है कि आपसे स्टेट की जो प्रीफरेंस है वो नहीं पूछी जाती, आपको जो रैंडमली अलोकेशन किया जाता है। लेकिन रैंक के अकॉर्डिंग जहाँ तक है वो कोशिश करते हैं आपको स्टेट ही देने का। अगर आपकी रैंक रैंक अच्छी है तो आपको होम स्टेट मिल ही जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा चिंता करने वाली भी बात नहीं है, आप ये ज़रूर प्रीफर करें, ठीक है। अब बात करते हैं हम फैसिलिटीज़ की। फैसिलिटीज़ क्या क्या मिलती है? तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय को सभी डिपार्टमेंट्स में C G H S facility, L T C, travel travelling वगैरह का ये सब तो मिलता ही है। लेकिन इसमें एक और फैसिलिटी जो है मिलती है, क्योंकि जो CGDA है वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर आता है। तो डिफेंस के जो भी एम्प्लॉय होते हैं उनको क्या मिलता है? कैंटीन कार्ड, ठीक है। तो आपको कैंटीन कार्ड की फैसिलिटी जो है मिलेगी, ठीक है। तो आप कैंटीन कार्ड से कैंटीन जाके कम रेट पर सामान खरीद सकते हो, तो आपको ये फैसिलिटी जो है वो एक्स्ट्रा है। यानी कि देखा जाए तो ओवरऑल ये जॉब आप, ये जो डिपार्टमेंट है C G D A L D C की पोस्ट के लिए बहुत अच्छा है आपके आगे फ्यूचर के करियर के लिए। और वर्कलोड भी ज़्यादा से ज़्यादा अगर वर्कलोड होगा भी ना तो दिन में तीन से चार घंटे आप काम करो, फिर उसके बाद आप पढ़ाई भी कर सकते हो आगे के लिए आराम से। एस एस एग्जाम के लिए या फिर सी जी एल के लिए, यू पी एस सी के लिए आप आराम से प्रिपरेशन कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं हम सैलरी की। तो जो सैलरी है एक्स सिटी में लगभग आपकी बनती है तैंतीस हज़ार, और जो तैंतीस हज़ार है आपकी इन हैंड सैलरी बनती है और ग्रॉस सैलरी आपकी बनती है लगभग लगभग छत्तीस हज़ार, ठीक है। तो ये आपकी सैलरी की बात हो गई। अब आपका डाउट था कि अगर आपके पूछे कि आप जैसे आपका सिलेक्शन हो चुका है, आपको डिपार्टमेंट अलॉट होगा, उसके बाद होना क्या है। सबसे पहले जो डिपार्टमेंट होता है आपको ज्वाइनिंग लेटर के साथ क्या क्या देता है, अटेस्टेशन फॉर्म देता है, मेडिकल के लिए पूछता है। तो जो मेडिकल है, अटेस्टेशन है, ये कैसे होता है, तो जनरली सबका सेम ही होता है। जो मैं एज ए पोस्टल असिस्टेंट मैंने वर्क किया है तो मैंने अपना जो मेडिकल है वो शेयर किया है, अटेस्टेशन फॉर्म भी मैंने शेयर किया है कि कैसे फिल करना है। और इसके अलावा मैंने अपनी पीए की जो पी एस ए की सैलरी स्लिप, ए एस ओ की सैलरी स्लिप, फिलहाल मैं currently as an A S O working हूँ एम एच ए में, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में, ठीक है। तो उसके लिए उसके बारे में भी मैंने आपको बताया। बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो मैंने बनाई है दोस्तों, आप मेरी प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें, आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगी। दोस्तों अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। Thank you.